हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? हमारी kahaniya देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना भूलिएगा मत। जेतपुर नाम का एक गांव था जहां शंभू और बनवारी कपड़ों को इस्त्री करने का काम किया करते थे। एक दिन दोनों अपने अपने ठेले पे कपड़े इस्त्री कर रहे थे। बगल में ही पेड़ पर बैठी एक बंदरिया उन्हें देख रही थी। अरे, ये दोनों क्या कर रहे हैं? बड़ा मजा आता होगा। मुझे भी ये चीज घुमाकर देखनी है। काश मैं भी ये कर पाती। उतने में बनवारी इस्त्री किए हुए कपड़े देने ग्राहक के घर जाता है। फिर क्या, यही मौका है सोच मौके पे चौका लगाने बंदरिया उसके ठेले पर आ जाती है। इस्त्री लेकर कपड़ों पर घुमाने लगती है। उसे ये करते हुए बड़ा मजा आता है। उतने में बनवारी लौट आता है। ए, श श, कहां से आ गई है मेरे कपड़ों का नाश करने? भाग भाग यहां से! और लकड़ी लेकर उसे मारने लगता है। बेचारी डर के भाग जाती है। दुखी होकर पेड़ पर बैठ जाती है। शंभू ये सब देखकर, अरे बनवारी, क्यों मारा उसे? देख बेचारी दुखी है, डर गई है। तब बनवारी, अरे दुखी हो अपनी बला से, ग्राहकों के कपड़े जल गए तो मेरी तो खैर नहीं। शंभू ठीक है कहकर चला जाता है। कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन शंभू किसी काम से ठेला छोड़ घर जाता है। बंदरिया वो देख, अरे वो दूसरा आदमी ठेले पर नहीं है, अब मैं वहां जाकर फिर से उस चीज को घुमाऊंगी। कितना मजा आया था उस दिन, मुझे बड़ी इच्छा हो रही है। और बंदरिया शंभू के ठेले पर इस्त्री करने लगती है। मुझे ज्ञान दे रहा था उस दिन, आज जब इसके कपड़े जल जाएंगे तब पता चलेगा। गांव वाले उसे कपड़े देने से रहे और सारे मुझी से इस्त्री करवाएंगे, मेरा ही फायदा है इसमें। बनवारी मन ही मन खुश हो रहा था। उतने में शंभू लौट आता है। हाय राम, मेरा काम तमाम हो गया, इस बंदरिया ने कपड़े जला दिए होंगे, हे भगवान। पर ये क्या, शंभू देखता है बंदरिया ने कपड़े अच्छे तरीके से इस्त्री करके रखे हैं।
वो देख, अरे कितनी अच्छी तरह से इस्त्री की है तुमने, मैं तो डर ही गया था। बंदरिया उसकी बात सुनकर खुश हो जाती है। ये सब देख बनवारी दंग रह जाता है। शंभू बंदरिया से कहता है, सुनो, क्या तुम मेरे साथ रहोगी? तुम्हें खाना खिलाऊंगा मैं, तुम्हारा ख्याल रखूंगा, मुझे तुम्हारी मदद मिलेगी, चलोगी मेरे घर? बंदरिया भी खुशी से सिर हिलाती है। शंभू उसे लेकर घर जाता है। शंभू की पत्नी बिस्तर पर लेटी थी। बंदरिया उसे देख इशारा करती है, ये कौन है? ये मेरी पत्नी है, बीमार रहती है, पिछले कई महीनों से तो बिस्तर पर ही है। बंदरिया उसके पास जाकर इशारा करके उसे दिलासा देती है, चिंता मत करो, आप जल्दी स्वस्थ हो जाओगे। तब शंभू की पत्नी भी, हाँ, भगवान से यही प्रार्थना कर रही हूँ कि मुझे जल्द से जल्द ठीक करे। सुनिए, ये बंदरिया यहाँ हमारे घर। तब शंभू उसे सारी बातें बताता है। चलो ठीक है, आपको थोड़ी मदद मिल जाएगी। बंदरिया उनके साथ ही रहने लगती है। घर के काम, कपड़े धोना, उन्हें इस्त्री करना बखूबी करती है। बंदरिया का यूं काम करना सबको अचरज में डाल देता है। लोग भी बंदरिया को काम करते देख खुश हो जाते, उससे काम करवाते, कपड़े इस्त्री करवाते। इस वजह से शंभू का व्यापार भी अच्छा चल रहा था। ये सब देख बनवारी के मन में शंभू के प्रति ईर्ष्या होती है। ये अगर ऐसे ही चलता रहा तो आखिर में मुझे सिर्फ खुद के कपड़े इस्त्री करने पड़ेंगे। मुझ पर ये नौबत ना आए, इन दोनों का कुछ बंदोबस्त करना ही पड़ेगा। कुछ दिन बीत गए। एक दिन सरिता नाम की औरत शंभू के घर आकर शंभू शंभू पुकारने लगती है। शंभू की पत्नी बंदरिया से, देखो तो कौन है, उनसे कह दो शंभू घर पर नहीं है। बंदरिया बाहर आकर सरिता को इशारे से बताती है कि शंभू बाहर गया है, थोड़ी देर में आ जाएगा। तब सरिता, ओह घर पर नहीं है, मैं कुछ कपड़े लाई थी, उन्हें धोकर इस्त्री करनी है, मुझे शाम तक वो कपड़े चाहिए। और वो कपड़े उसे देकर सरिता चली जाती है। बंदरिया वो सारे कपड़े धोकर सुखा देती है।
उतने में शंभू लौट आता है। तुम गर्भवती होकर भी कितना कष्ट उठा रही हो, मेरी सहायता कर रही हो। मेरी पत्नी सेहतमंद थी तब मैं व्यापार करके चार पैसे जमा कर पाया, फिर उसके इलाज में सारे खर्च हो गए। तुम्हारे आने से मेरा व्यापार अच्छा हो रहा है, दोबारा कुछ पैसे जमा कर पा रहा हूँ। तुम्हारा शुक्रिया। बंदरिया उसे इशारे से कहती है, दुखी मत हो, सब ठीक हो जाएगा। शंभू भी उसे सुकून भरी निगाहों से धन्यवाद देता है। बाद में दोनों हमेशा की तरह अपना ठेला लेकर चले जाते हैं। जाकर स्त्री करने लगते हैं। उसे देख बनवारी की जलन बढ़ती ही जाती है। अब ये मुझसे देखा नहीं जाता। शंभू मुझसे ज्यादा पैसे कमा रहा है, वो भी इस बंदरिया की बदौलत। हाँ, बस एक बार मौका मिल जाए, इस बंदरिया और शंभू को तो मैं ठिकाने लगा दूंगा। लोग बंदरिया की करामात देखने के लिए शंभू के ठेले पर जाते। बनवारी को तो जैसे सारे भूल ही गए थे। दिन बीतते गए। दिवाली का त्योहार आया। शंभू के घर में खुशी और उत्साह था। उन्होंने घर में मिष्ठान बनाए थे, घर को सजाया था। मैंने सोचा नहीं था कि हम दिवाली यूं धूमधाम से मनाएंगे। सब तुम्हारी कृपा है। तुम्हारे आने के बाद मेरी पत्नी की सेहत में भी सुधार आया है। बंदरिया भी। मुझे भी बहुत खुशी हो रही है। शंभू की पत्नी भी बंदरिया को धन्यवाद देती है। जीने की उम्मीद टूट रही थी, उस समय तुमने हमारा हाथ थामा। तुम्हारी मदद से इनका व्यापार भी अच्छा चल रहा है। मेरे घर परिवार की खुशहाली तुम्हारी वजह से ही है। अच्छा चलो हम पटाखे ले आते हैं। शाम को आंगन में दिए जलाएंगे, पटाखों की रोशनी से उजाला कर देंगे। शंभू बंदरिया को लेकर बाजार जाने लगता है। बनवारी अपने ठेले पर इस्त्री कर रहा था। अरे बनवारी, आज तो त्योहार है, आज भी काम कर रहे हो? हाँ शंभू, मैं और कर भी क्या सकता हूँ। तुम्हारी तरह मुझे मदद करने वाला कोई नहीं है। मेरी पत्नी भी मायके गई है, मुझे अकेले ही सब करना होगा। मेहनत करूंगा तभी तो चार पैसे मिलेंगे ना। तुम तो जानते ही हो मेरी हालत। हाँ बनवारी, मेहनत तो सभी को करनी है। हिम्मत मत हारो, अच्छे दिन आएंगे। और वो दोनों वहां से चले जाते हैं।
जाओ जाओ, बड़ा आया ज्ञान देने वाला, आज तो इसकी खैर नहीं, आज का दिन तुम्हारा आखिरी दिन होगा। मेरी जिंदगी की खुशियां छीन ली तुम दोनों ने, देखता हूं आज कैसे खुशियां मनाते हो। बनवारी गुस्से से आग बबूला हो रहा था। बाजार जाते जाते शंभू बंदरिया से कह रहा था, बेचारा बनवारी सही तो कह रहा है, उसकी मदद करने वाला कोई नहीं है। तुम्हारी मदद से मैं आज खुशी से जीवन व्यतीत कर रहा हूं, वो बेचारा अकेला है। तब बंदरिया इशारों में, चिंता मत करो, मेरा बच्चा होगा ना तब हम उसे बनवारी को दे देंगे। उसे देख शंभू कहता है, कितना बड़ा दिल है तुम्हारा। फिर वो दोनों पटाखे लेकर घर जाते हैं। शंभू और उसकी पत्नी पटाखे जलाकर दिवाली मनाते हैं। बंदरिया पटाखों से डर जाती है। तब शंभू, अरे डरो मत, आओ ना तुम भी पटाखे जलाओ। नहीं नहीं, मुझे डर लगता है, मैं नहीं जलाऊंगी, पटाखों की आवाज से भी मैं डर जाती हूँ। पर शंभू उसे मना लेता है, अरे मैं हूं ना, कुछ नहीं होगा, डरो मत। और उसके हाथ में एक फुलझड़ी दे देता है। फुलझड़ी देख बंदरिया भी खुश हो जाती है। तभी बनवारी पीछे से आकर शंभू के पटाखों की जगह दूसरे पटाखे रख देता है। बंदरिया का डर कम हो जाता है, उसे पटाखों की रोशनी देख मजा आने लगता है। वो एक अनार उठाकर जला देती है, पर बंदरिया अनजान थी कि वो अनार नहीं, बनवारी ने रखा हुआ पटाखा था। उसी क्षण वो बम फट जाता है। शंभू और उसकी पत्नी धमाके से डर जाते हैं। बेचारी बंदरिया उस धमाके से इतनी डर जाती है कि उसके दिल की धड़कनें रुक जाती है और वो मर जाती है। शंभू ये देख बहुत दुखी हो जाता है। हे भगवान, ये क्या हो गया? मुझे माफ कर दो दोस्त, तुम्हारे मना करने के बावजूद मैंने तुम्हें पटाखे जलाने के लिए कहा। तुम्हारी मौत का जिम्मेदार तो मैं ही हूँ। मेरी वजह से आज तुम्हारी और तुम्हारे बच्चे की जान चली गई। ये मैंने क्या कर दिया? उसकी पत्नी भी दुखी होकर रोने लगती है। बनवारी की ईर्ष्या ने तो बंदरिया को मार दिया, बहुत गलत हुआ। पर एक न एक दिन भगवान बनवारी को उसकी कुकर्मों की सजा जरूर देंगे। एक दिन एक गर्भवती बंदरिया यूं ही टहलती जा रही थी। उसे रास्ते में एक जूसर मिक्सर दिखाई देता है।
अरे, ये क्या है? कोई काम की चीज लगती है। इसे घर ले जाऊंगी तो माँ खुश हो जाएगी। और बंदरिया उसे लेकर अपने मालिक के घर जाती है। लक्ष्मी उसे देख, ये जूसर मिक्सर कहाँ से लाई हो? न जाने किस किस की चीजें उठा लाती हो। आजकल तुम्हारा ये बहुत ज्यादा हो गया है। सीधी तरह से ये जिसकी मिक्सी है उसे लौटा दो, जाओ। मैंने चोरी नहीं की है, ये रास्ते में पड़ा था। तुम खुश हो जाओगी सोच मैं उसे उठा ले आई। पर तुम तो मुझ पर ही चोरी का इल्जाम लगा रही हो। क्या तुम सच कह रही हो? मुझे तुम्हारी बातों पर विश्वास नहीं हो रहा। तब बंदरिया, मैं सच कह रही हूँ, मेरा भरोसा करो, मैं सच में सच कह रही हूँ। ठीक है ठीक है, अच्छा किया तुमने। और लक्ष्मी उस मिक्सर को घर में रख देती है। कुछ दिन बीत गए। लक्ष्मी का पति बंसी उससे कहता है, सुनो, अब गर्मी का मौसम शुरू हो गया है, खेत में भी कोई ज्यादा काम नहीं है, क्यों ना हम कोई व्यापार करें? कौन सा व्यापार फायदेमंद होगा? कचौरी, समोसा, चाट का ठेला लगाएं। गर्मी में लोग ये सब खाने बाहर नहीं आएंगे। हम फलों का व्यापार करें। लक्ष्मी भी, हाँ ये ठीक है, फलों के साथ साथ उसका ताजा ताजा रस भी बेचेंगे। गर्मियों में प्यास भी ज्यादा लगती है, सही जगह देख ठेला लगा लेंगे, फिर क्या, हमें फायदा ही फायदा होगा। बहुत अच्छा, पर लोगों को जल्दी जल्दी जूस देना होगा। उसके लिए मैं कल एक अच्छा जूसर मिक्सर ले आता हूँ। अरे रुकिए, हमारे घर में है ना जूसर मिक्सर। और लक्ष्मी अपने पति को उस मिक्सर की पूरी कहानी बताती है। हमारी बंदरिया ने बड़ा अच्छा काम किया है, तो अब देर किस बात की, जल्द ही हम व्यापार शुरू कर देते हैं। दो दिन बीत गए। लक्ष्मी और उसका पति बंसी दोनों ने एक अच्छी जगह ढूंढकर फलों के ठेले के साथ साथ जूस की दुकान भी लगा दी। गर्भवती बंदरिया ग्राहकों को जूस लाकर देती और फिर वो ग्लास धोकर रख देती। बंदरिया का इस तरह काम करना देख लोग अचरज करते। बंसी और लक्ष्मी का व्यापार अच्छा चलने लगा था। एक दिन शाम को वो दोनों पैसों का हिसाब करने बैठ जाते हैं। सुनिए, व्यापार में हमें अच्छी कमाई हो रही है, हमने सोचा नहीं था। ये सब हमारी बंदरिया की वजह से है। उसका काम करना देख लोग दंग रह जाते हैं और उसे देखने के लिए आकर जूस भी पीकर जाते हैं। उतने में बंदरिया आकर, ओह, इसका मतलब मैं ज्यादा काम कर रही हूँ आजकल।
हाँ हाँ, तुम बहुत काम कर रही हो, शैतानियां भी कम कर रही हो, हमारी अच्छी नौकर बन गई हो। और हंसने लगते हैं। बंदरिया भी हंसकर, हाँ, और कुछ ही दिनों में एक और नौकर आएगा, मेरा होने वाला बच्चा। और खुशी से कूदती हुई वहां से चली जाती है। इस तरह दोनों पति पत्नी व्यापार संभालते हैं। बंदरिया छोटे मोटे काम कर उन्हें मदद करती है। कई बार तो जूस भी बनाकर ग्राहकों को देती है। एक दिन लक्ष्मी, देखो हम जरा अस्पताल जा रहे हैं, तुम दुकान का ख्याल रखना, जूस बनाकर देना लोगों को, और हाँ शैतानी मत करना, ठीक है? मैं शैतानी नहीं करूंगी, आप चिंता मत करो, मैं यहाँ संभाल लूंगी। वो दोनों चले जाते हैं। बंदरिया वहीं बैठी थी। उतने में एक मांत्रिक आकर, यहाँ कोई नहीं है क्या? मैं हूं ना, कहिए आपको क्या चाहिए? ओहो, तुम तो काफी अक्लमंद हो, इसीलिए तुम्हारे मालिक तुम पर जिम्मा सौंप गए हैं। ठीक है, एक अच्छा जूस बनाकर दो। बंदरिया उन्हें एक जूस बनाकर देती है। वाह, बहुत अच्छा है, एक और बनाओ। और इसी तरह वो मांत्रिक दो से तीन ग्लास जूस पी जाता है। बंदरिया हो पर इंसान से भी अच्छा जूस बना लेती हो, बहुत खूब। और वो वहां से जाने लगता है। बंदरिया उसे रोकती है, आपने पैसे तो दिए ही नहीं, जूस के पैसे दे दीजिए। अरे मुझसे पैसे मांग रही हो तुम, जानती हूं मैं कौन हो। आप जो भी हो, मुझे उससे क्या, आपने जूस पिया, आपको पैसे देने ही पड़ेंगे, पैसे दे दीजिए। वो मांत्रिक बंदरिया के पेट पर लात मार देता है। बेचारी दूर जाकर गिरती है। हे भगवान, ये कौन है? मेरे मालिक अभी अभी थोड़े पैसे जमा कर पा रहे हैं, ये पैसे नहीं देगा तो उनका नुकसान होगा, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। वो वापस उस मांत्रिक के पास आकर, पैसे दे दीजिए, अन्याय मत कीजिए, आज तो कोई व्यापार हुआ ही नहीं, आप ही पहले ग्राहक हो, आपसे विनती करती हूँ। तुम मेरे बारे में नहीं जानती। मांत्रिक को गुस्सा आ जाता है। वो बंदरिया को श्राप देता है, उसे बिल्कुल छोटी बना देता है और वहां से चला जाता है।
कुछ देर बाद लक्ष्मी और बंसी लौट आते हैं। अरे, ये बंदरिया कहाँ चली गई? शैतानियां करती रहती है। मैंने उसे मना किया था। ओहो लक्ष्मी, अरे यहाँ इंसान ही इंसान की बात नहीं मानता, वो तो बेचारी छोटी बंदरिया है। फिर वो दोनों दुकान संभालने में व्यस्त हो जाते हैं। बंदरिया बेचारी वहीं फलों की टोकरी में बैठी थी, पर वो इतनी छोटी बन गई थी कि किसी का उस पर ध्यान ही नहीं गया। वो बेचारी, माँ यहाँ देखो, मैं यहीं पर हूँ, मैं दुकान छोड़कर कहीं नहीं गई। बेचारी रोने लगती है। शाम को वो दोनों दुकान बंद करके घर चले जाते हैं। बंदरिया बेचारी वहीं फलों की टोकरी में रह जाती है। दोनों घर जाकर, सुनिए, हमारी बंदरिया कहाँ गई होगी? कोई उसे उठाकर तो नहीं ले गया ना? अरे चिंता मत करो, मैं कल जाकर उसे ढूंढ लूंगा। पर बंसी भी मन ही मन, हे भगवान, हमारी बंदरिया की रक्षा करना, यूं प्रार्थना करता है। अगले दिन सुबह लक्ष्मी दुकान संभालती है। बंसी बंदरिया को यहां वहां ढूंढकर वापस आ जाता है। क्या हुआ, कहीं मिली बंदरिया? नहीं लक्ष्मी, उसका कोई अता पता नहीं। उतने में एक औरत आकर, सुनिए, एक जूस दे दीजिए। लक्ष्मी उसके लिए जूस बनाने लगती है। उन फलों में बंदरिया सोई थी। फलों के टुकड़ों के साथ बंदरिया भी मिक्सी जार में चली जाती है। उसमें गिरने की वजह से उसकी नींद खुल जाती है। माँ, मैं यहाँ हूँ, अंदर। अगर तुमने मिक्सी चलाई तो मैं मर जाऊंगी। वो रोने लगती है। उतने में ही बिजली चली जाती है। लक्ष्मी उस औरत से, बहन दस मिनट रुकिएगा, बिजली चली गई है, मिक्सी नहीं चलेगी ना, थोड़ा इंतजार कीजिए। वो औरत भी ठीक है कहकर वहां रुक जाती है। बंदरिया जैसे तैसे मिक्सी जार से बाहर आ जाती है। हे भगवान, तेरा लाख लाख शुक्र है, अब तो बस मैं मरने ही वाली थी, अब तुम ही मेरी रक्षा करो प्रभु। उस रात लक्ष्मी और बंसी दोनों आपस में बात करते हुए, सुनिए, हमारी बंदरिया कहाँ होगी? क्या वो वापस नहीं आएगी? मेरी भी कुछ समझ में नहीं आ रहा लक्ष्मी। उधर वो मांत्रिक आराम कर रहा था, तभी उसे सपने में वो बंदरिया दिखाई देती है। मुझ पर दया करो, मुझे पहले जैसा बना दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मैं गर्भवती हूँ, अपने बच्चे को लेकर मैंने कई ख्वाब देखे हैं, मुझ पर अन्याय मत करो, मुझे पहले जैसा बना दो। मांत्रिक की नींद खुलती है।
बेचारी बंदरिया बहुत दुखी है, मुझसे गलती हो गई, मुझे पैसे दे देने चाहिए थे। ऊपर से मैंने गुस्से से उसे श्राप भी दिया। बहुत गलत किया मैंने उसके साथ। कल सुबह ही उसे पहले जैसा बना देता हूँ। अगले दिन सुबह मांत्रिक लक्ष्मी की दुकान पर आता है। कहिए, क्या चाहिए आपको? मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं आपकी बंदरिया को पहले जैसा करने आया हूँ। वो उन दोनों को सारी कहानी बताता है। वो दोनों पति पत्नी दुखी हो जाते हैं। उतने में बंदरिया उनके सामने आ जाती है। मांत्रिक बंदरिया को पहले जैसा बना देता है। उसे देख लक्ष्मी और बंसी खुश हो जाते हैं। बंदरिया भी काफी खुश हो जाती है। मांत्रिक उनके पैसे देकर वहां से चला जाता है और फिर लक्ष्मी के परिवार में उनकी खुशियां वापस लौट आती है। समंदर किनारे बसा एक खूबसूरत गांव भिलाईगंज। उस गांव में सारे लोग मछली पकड़कर अपना गुजारा करते थे। उन्हीं में से एक राजू अपनी गर्भवती बंदरिया को लेकर समंदर से लगी नदी के हिस्से में जाकर मछलियां पकड़ता था। राजू की बंदरिया भी उसके साथ-साथ जाल बिछाकर मछलियां पकड़ने में उसकी मदद करती थी। फिर दोनों भी उन्हें बेचकर पैसे ले आते थे। एक दिन दोनों हमेशा की तरह नदी किनारे जाकर मछली पकड़ने के लिए जाल बिछाते हैं, पर जाल में एक भी मछली नहीं फंसती। राजू कहता है, अरे ये क्या, आज एक भी मछली नहीं मिली? बंदरिया भी, हाँ, न जाने क्यों आज एक भी मछली नहीं फंसी, राजू को इशारे में कहती है। वो दोनों काफी देर कोशिश करते हैं, आखिर में खाली हाथ घर लौट जाते हैं। क्या हुआ, आज हमें एक भी मछली नहीं मिली, सारी मछलियां कहाँ गई? मुझे क्या पता, बंदरिया कहती है। उतने में राजू की बीवी, सुनिए, इतना क्यों सोच रहे हैं आप? आज नहीं मिली मछली, कोई बात नहीं, कल मिल जाएगी। चलिए पहले आप खाना खा लीजिए। राजू भी जाकर खाना खा लेता है। बंदरिया को खाना खाते देख राजू की बीवी, खाओ, अच्छे से खाओ, तुम्हें सही पोषण मिलना चाहिए, अब तुम्हारा बच्चा भी स्वस्थ रहेगा। बंदरिया भी पेट भर के खाना खाती है।
अगले दिन सुबह राजू बंदरिया के साथ मछली पकड़ने चला जाता है। उस दिन भी एक भी मछली नहीं मिलती। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? दोनों परेशान होकर घर लौटते हैं। राजू की बीवी पूछती है, क्या हुआ, आज भी नहीं मिली मछली? नहीं, आज भी मछली नहीं मिली। समझ में नहीं आ रहा ऐसा क्यों हो रहा है। सुनिए, आप बुरा न माने तो मैं एक बात कहूं? हाँ हाँ कहो राधा। सभी लोग समंदर पे जाके मछली पकड़ते हैं। एक बार वहां कोई झगड़ा हुआ, उसी बात को दिल में रखकर आपका वहां मछली पकड़ने ना जाना मुझे नहीं जचता। इस नदी में मछली कम हो गई है। मेरी मानो तो आप भी समंदर पे जाकर मछली पकड़ो। राजू गुस्से से, राधा तुम सब जानती हो, फिर भी मुझे समंदर पे मछली पकड़ने के लिए कह रही हो। देखो, समंदर पे मछली पकड़ने के लिए नाव चाहिए। मेरे दोस्त वेणु ने मेरे साथ धोखा किया और मेरी नाव छीन ली। कितने साल से ये नदी ही हमारे गुजारे का सहारा बनी। दो दिन से मछली क्यों नहीं मिल रही, समझ में नहीं आ रहा। वो दोनों आपस में बातें करते हैं। उतने में बंदरिया नदी के पास जाती है, फिर से जाल बिछाती है। उसके कोने को एक लकड़ी से फांस देती है। और मछलियां क्यों नहीं मिल रही ये सोचते सोचते नदी के उस किनारे चली जाती है। वहां एक आदमी मछलियों को खाना डालते हुए उसे दिखाई देता है। मछलियां वो खाना खाने एक तरफ आ जाती है। ये सब देख बंदरिया हैरान रह जाती है। ओहो, तो ये बात है, लेकिन मछलियों को खाना खिलाने से हमें क्या फायदा होगा? ये ऐसा क्यों कर रहा है? वो सोचने लगती है। उतने में वो आदमी जाल बिछाकर उन मछलियों को पकड़ लेता है। तब बंदरिया सारी बात जान जाती है। अच्छा, तो ये बात है, अब इसे सबक सिखाना होगा। और एक पौधे के पीछे छिप जाती है। मछलियां एक बोरी में भरकर वो आदमी दूसरा जाल बिछाने नदी की ओर जाता है। फिर खाना डालना शुरू करता है। उतने में बंदरिया मछली की बोरी उठाकर घर चली जाती है। घर पर जाने के बाद इतनी सारी मछलियां देख राजू और राधा दंग रह जाते हैं। ये मछलियां कहां से लाई हो तुम? मैं ये मछलियां नदी से लाई हूं। वहां एक आदमी हमसे पहले नदी में मछलियों को खाना डाल उन्हें जाल में पकड़ रहा था।
और उन दोनों को बंदरिया सारी बात समझाती है। अच्छा, लेकिन सब लोग तो समंदर में मछली पकड़ने जाते हैं, फिर नदी से मछली पकड़ने वाला ये कौन है? राधा कहती है, सुनो, ये मछली हमें नहीं चाहिए, किसी और की मेहनत की कमाई है ये, उसे लौटा दो। राजू भी, सही कह रही हो राधा, किसी और की कमाई हमें क्यों, हमें नहीं चाहिए, उसे अभी लौटा कर आता हूं। राजू बंदरिया के साथ मछलियां लौटाने चला जाता है, पर वो आदमी कहीं दिखाई नहीं देता। फिर क्या, वो मछलियां बेचकर पैसे लेके घर चले जाते हैं। अगले दिन सुबह राजू बंदरिया के साथ फिर नदी की ओर जाता है। वो आदमी नदी की उस तरफ मछलियों को खाना डालता रहता है। राजू बंदरिया से कहता है, तुम यहीं रुको, मैं उसके कल के पैसे उसे लौटा कर आता हूं। राजू उसकी तरफ जाने लगता है। वो आदमी खुद से कह रहा होता है, कल किसी ने मेरी मछलियां चुराई, वो जो कोई भी है एक बार मेरे हाथ लग जाए फिर देखता हूं। उतने में राजू उसके पास पहुंचता है। वो आदमी और कोई नहीं बल्कि राजू का पुराना दुश्मन वेणु था। क्यों रे वेणु, तूने धोखाधड़ी करना छोड़ा नहीं अब तक? वेणु कहता है, ओहो राजू, तो सच्चाई जान गए हो तुम। हाँ, तुम्हारे धोखे का पता लग गया है मुझे। वेणु पूछता है, क्या पता लग गया है तुझे राजू? पिछली बार गांव वालों के सामने तुमने मुझे चोर ठहराया, मेरी नाव को खुद की नाव बताकर हथिया लिया। अब मेरे हिस्से में जो भी थोड़ी कमाई आ रही है उसे भी हड़पना चाहते हो? हाँ हाँ, मैं जानबूझकर इसमें मछलियों को खाना डाल के उन्हें पकड़ रहा हूँ। तुम्हारे जाल में एक भी मछली नहीं आएगी, फिर तुम पैसे कैसे कमाओगे और तुम्हारा परिवार तुम सारे रास्ते पर आ जाओगे। यही चाहता हूं मैं, लेकिन इससे तुम्हें क्या मिलेगा? क्यों पड़े हो मेरी बर्बादी के पीछे? क्योंकि मेरी राधा से तुमने शादी की। मैं उससे बहुत प्यार करता था, पर उसने मुझे छोड़कर तुमसे शादी की, इसलिए तुम दोनों से बदला लेना चाहता हूं। उस दिन भी मैंने ही तुम्हारी नाव में दूसरों की मछलियों की बोरी रखी, मेरी नाव को जलाकर सबको विश्वास दिलाया कि तुमने ही मेरी नाव चुराई है। मेरा बदला खत्म नहीं हुआ, तुम्हें पूरी तरह से बर्बाद करके छोड़ूंगा। उसकी बातें सुनकर राजू को बहुत गुस्सा आता है। दोनों हाथापाई करने लगते हैं।
उन्हें देख बंदरिया परेशान हो जाती है। अरे ये तो लड़ने लगे, अब क्या होगा? बंदरिया वहां जाकर उन्हें दूर करने की कोशिश करती है। वेणु उस लड़ाई में बंदरिया के पेट पर लात मारता है। बंदरिया बेचारी दूर जाकर गिरती है। माँ, आ आ, भगवान मेरे बच्चे की रक्षा करना भगवान, और चीखते चिल्लाते बेहोश हो जाती है। बंदरिया के चीखने से दोनों रुक जाते हैं। राजू दौड़कर उसके पास जाता है। अरे क्या हुआ, क्या हुआ तुम्हें? उठो उठो, हमारी लड़ाई के बीच में तुम क्यों आई? और रोने लगता है। ये सब देख वेणु वहां से भाग जाता है। राजू बंदरिया को उठाकर रोते रोते घर की तरफ जाने लगता है। गांव की औरतें उसे देख, अरे ये क्या हुआ राजू को? बंदरिया को ऐसे उठाकर ले जा रहा है? राजू राजू, पर वो किसी से कुछ नहीं कहता। सारे राजू के पीछे पीछे उसके घर जाते हैं। राधा भी बंदरिया को देख, अरे क्या हुआ, इसे क्या हो गया, कुछ तो बोलिए। तब राजू रोते रोते राधा को सारी कहानी बताता है। उसकी बातें सुनकर सारे दुखी हो जाते हैं। बेचारी बंदरिया, राजू ने कितने प्यार से पाला था उसे, वेणु ने बहुत बुरा किया है उसके साथ। उधर वेणु भी अपने कर्म पर बहुत शर्मिंदा हो जाता है। हे भगवान, मुझसे घोर पाप हो गया। उस मासूम बेजुबां बंदरिया को मैंने लात मारी, बेचारी गर्भवती थी। मैंने बदले की आग में अपनी सुधबुध गवा दी थी। मेरे जैसे पापी को तो जीने का कोई हक नहीं है। हाँ, लेकिन जान देने की हिम्मत भी नहीं है मुझमें। मैंने राजू और उसके परिवार को धोखा दिया है, उसके साथ बहुत बुरा व्यवहार किया है। इस गांव में रहने की भी मेरी पात्रता नहीं है। और वेणु गांव छोड़कर चला जाता है। राजू और राधा रोते रोते बंदरिया को दफना देते हैं। दिल में उसकी यादें समेटकर दुखी मन से घर लौट जाते हैं। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए।